Hello everyone and once again welcome to WSQ Tech programming channel guys मैं हूँ भागिरत गिरी और इस वीडियो में आपको कुछ और CSS properties बताने वाला हूँ जो आपने title में देखी होगी कुछ हम लोग और CSS text properties देखने वाले हैं इस वीडियो में पिछले वीडियो में मैंने कुछ text properties बताई थी अगर आपने पिछले वीडियो नहीं देखा है तो पिछले वीडियो देख लेजिए क्योंकि ये वीडियो के अंदर मैं कुछ next text properties बताने वाला हूँ और मैंने जो पिछली implement कर रखी है वो भी as it is रखने वाला हूँ तो आप किस तरीके से align कर सकते हो left right center justify इस तरीके से आप text को align कर सकते हो या आप text decoration कर सकते हो underline लगाना चाहो तो आप लगा सकते हो text transform आप चाहते हो uppercase में हो lower case में हो या capitalize या capitalize चाहते हो अज आप लगा सकते हो और word spacing क्या करेगा आप words के बीच में space देखा, जैसे WS cube tech, WS cube और tech ये दोनों words है, उनके बीच में spacing आप pixel से percentage में दे सकते हो, तो guys ये तो बात होगी हमारे theory concept की अब चलता है practically इसको implement करने के लिए, तो पिछले वीडियो में मैंने जहां तक बना रखा था, और इसी में हम लोग यहां से next properties लग आप paragraph पैरा लिख देता हूँ क्योंकि ये paragraph है, और आप dots से इसकी properties mention कर सकते हो, तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं इसको कुछ width दूँगा, तो मैं एक बार 1000 pixels की width दे रहा हूँ, और इसकी height है, उसको मैं mention कर देता हूँ 400 pixels, तो आप देख सकते हो, मैंने paragraph आपको height और width दिये फिलाग, और इसका अगर output दिखा हूँ मैं आपको, तो कुछ इस तरीके का आपको output दिख रहा है, और ये आपको यहां तक नीचे दिख रहा होगा, एक बार मैं देखता हूँ, width में भी मैंने कम दे दी, 100 pixels दिये है, और 1000 pixels दे देता है, तो आपको paragraph दि ने लिए, और इसके अंदर ये जगा के अंदर, मैं एक बार color property mention करता हूँ, मैंने आपको last video बदाई थी, color property क्या करती, color देती है, text को, अब हम थोड़ा सा font का size भी increase कर लेते हैं, तो font size, और font size increase करके, मैं इसको थोड़ा बड़ा बना देता हूँ, font size के अंदर, इसको 30 pixels द चल रहा है, text को align करवाना, तो अगर right लगाओगे आप, ये right की दरफ text आजाएगा, left लगाओगे, तो left की दरफ तो default में होता ही है, left की दरफ फिर से आजाएगा, और suppose आप लगाते हो center, तो center मतलब exact center में आजाएगा, और एक और चीज़ लगा सकता है, justify, तो justify से क्या गरे समझना easy होगा, जैसे देखो, यहाँ पर कुछ space छोड़ रहा था, यहाँ पर कुछ space छोड़ रहा था, यहाँ पर कुछ space छोड़ रहा था, तो justify क्या करता है, वो space नहीं छुड़ रहा था, वो अपने according ऐसे arrange कर लेता है, और अपने according arrange करके आपको पूरा content justifyable दिखता है, म मेरे लिए text को transform करेगी, तो text transform property में आप क्या लगा सकते हो, पहला uppercase, इसका मतलब WSQTEC आपको सारी चीज़े uppercase में दिखे, जो हर एक particular letter है, वो uppercase में दिखेगा, आप देख सकते हो, मैंने uppercase में नहीं लिख रहा, बट फिर में मुझे दिख रहा है, अगर इसको मैं lower case करो, तो क्या होगा, इसको कर देता है lower case, lower case में आपको छोटा दिखेगा, यह हो गया आपका lower case, और फिर अपन करेंगे capitalize, capitalize में क्या करेगा, यह हर एक letter को capitalize, हर एक word को capitalize कर देता है, तो आप देख सकते हो, मैंने 2 को capital नहीं दिखावा, मैं सारी चीज़ों को एक बार capital हटा एक word, और इसमें भी हम लोग text align लगा देते हैं, ताकि यह थोड़ा सा मुझे अच्छा दिखे, और text align में में यह center कर दूँगा, यह हो गया center, अब आपका exact बीच में दिख रहा है, तो text align center हो गया, अब हमारी जो property आती है, वो है, हमारी underline की property, यह नहीं text decoration, इधर लगा द कुछ भी नहीं, तो आप जोब anchor tags पर काम करोगे, जब आप anchor tag बना होगे, और मैं आपको एक anchor tag बना के दिखाता हूँ, और उसमें मैं एक property भी लगा दूँगा, यह मेरा anchor tag हो जाएगा, और यहाँ पर मैं कुछ भी लिख देता हूँ, एक बार x, y, z, या anything, ओके, तो आब decoration none, तो अभी आपको जो यह underline दिख रही है, वो दिखना बंद हो जाएगी, इस तरीके से आप text decoration none को use कर सकते हो, और mostly ज्यादा तर इसी चीज के लिए use किया जाता है text decoration को, अब जो हमारी last property है, वो है word spacing, तो word spacing क्या करता है, वो देख लेते हैं, तो मैं आपको word spacing गहीं पर जाएगा, words को space में आपको pixels में mention करते हैं, जैसे मैं आपको 20 pixels, आप जेख सकते हो, जो words है, ws cube, welcome to ws cube attack, यह सारे words है, चार words है, चारों के बीच में space आ गया, और space बढ़ा हूँ मैं, तो और space बढ़ाने पर और space आ जाएगा, तो word spacing क्या करता है, pixels पर गाम कर रहा है, और आप इस तरीके से word space बढ़ा सकते हो, एक और property मैं आपको बता देता हूँ, जो मैंने list मैं लिखी थी, but letter spacing, तो वो spacing के साथ आपको साथ साथ में clear हो जाएगी, word का मतलब पुरा word, और letter का मतलब, जैसे welcome, w e l, यह आपको क्या, एक एक letter है, कई पर जगहों पर आपने देखा होग और देख सकते हैं, जो नाम है वो आपको दूर दूर दिखा हो देखेगा, अगर मैं इसकी थोड़ी सी विर्थ बढ़ा दूँ, तो आप देख सकते हो, कुछ इस तरीके से, WSQTag बहुत दूर दूर आपको लिखा हो दिख रहा है, इस तरीके के भी आपने text देखे होंग के दूर कर देखा है, तो इस तरीके से आपको इन प्रॉपर्टीज को यूज कर सकते हो, आपको ये text प्रॉपर्टीज का concept क्लियर हो गया होगा, और text प्रॉपर्टीज कैसे यूज करते हैं, यह आपको समझ में आ गया होगा, that's it for this video, thank you so much for watching.